Glass Onion मूवी बहुत लोगों को पसंद नहीं आई और मैं ये बात समझता हूं, क्योंकि भाई Knives Out मूवी में एक जीनियस विलन था, मगर Glass Onion में एक चूतिया। अब देखो इसे ऐसे समझो, कल्चरल कैपिटल के बारे में सुना है? तो सामाजिक शास्त्र का ये क्षेत्र उन छोटी छोटी इंटेंजिबल सोशल एसेट्स की इंपॉर्टेंस रखता है जो अपने हाई सोसाइटी टाइप के लोग सोफिस्टिकेशन या स्टैंडर्ड मानते हैं। मीनिंग की कौन सी वाइन किस ग्लास में अच्छा टेस्ट करती है, महंगे स्कूल में ही अच्छे बच्चे और अच्छी पढ़ाई होती है, जो कि अपना डोमिनेंट कल्चर इसे हद से ज्यादा इज्जत देता है। खैर Glass Onion मूवी यही तो बताना चाहती है कि बाहर से कितना भी मीनिंगफुल मेरिटोक्रेटिक क्यों ना दिखो, मगर अंदर से ये प्यास खोखला है जिसे छीलने की भी जरूरत नहीं है। पिक्चर के शुरू में ये पजल बॉक्स वाले सीन में ही पता चल जाता है कि ये ग्रुप जितना भी मीनिंगफुल बनने की कोशिश कर रहा है, एक्चुअली में बच्चों के पजल्स खोल रहा है जिनका एक दूसरे से कोई भी कनेक्टेड मीनिंग नहीं है। एंड अगर उसके पीछे मां ना होती तो चूतिया वो भी ना खोल पाते। एंड इतना करने के बाद अंदर निकलता क्या है? कुछ नहीं। एंड यही है इसकी मीनिंग।